मैं यह आप से निवेदन कर रहा हूँ कि बाजपा द्वारा संस्थानों की हत्या का देश झेल रहा है दंश। भाजपा को लगता है कि विपक्ष के बिना वो चला लेगी देश कॉंग्रेस की आवाज को दबाने के लिए नए नियम बनाए जा रहे हैं जिसके द्वारा वो ये कर सके इस तानाशाही इस निरंकुष्टा का चहरा पिछले कुछ दिनों में संसत में बड़े नंगे रूप से दिखा है इस सत्तारूर पार्टी और इस सरकार का जिसने बार-बार चाहे वो श्री राहुल गांधी के स्पीच के बड़े-बड़े हिस्सों में शब्द निकालने की प्रक्रिया हो शब्दों को निश्काशित करने की प्रक्रिया हो एक्सपंक्शन की या वही प्रक्रिया हो मान्य श्री मलिकार अर्जुन खर्गे जी के वक्तवे से या कुछ हद तक जराम रमेश जी के वक्तवे से भी और उसके बाद मिस्रजदी पाठिल के निलंबित होने की प्रक्रिया मैं आपको इन सब को बहुत संक्षेप में बताना चाहता हूँ लेकिन बात सिंपल सरल ये है कि अब संसद में भी ये सरकार और ये सत्तारूर पार्टी ये डराने की धमकाने की अत्याचार गनतांतरिक नियमों के साथ समविधान के साथ उसूलों के साथ करने की प्रफिया शुरू करने में जुट गई है वो नहीं चाहते कि संसद सहमती से चले समनवे से चले वो चाहते हैं टक्राव हो और टक्राव से चले टक्राव के नए-नए पहलू निकाले जा रहे हैं आप सब ने जो जनता के समक्ष अब दो-तीन दिनों स हैं वो सभी वक्तव पढ़े हैं देखे हैं सुने हैं जो मानने राहुल गानी जी ने दिये मानने खरगे जी ने दिये और आपके पास उनके टेक्स्ट भी हैं सबको मालूम है आप ये बताएं कि गैर संसिदिय इसमें एक शब्द अगर मुझे बता दे कोई दुर्वचन एक वाक्य बता दे मान मर्दन किसी संस्था का हुआ है वो बता दे मुझे आपत्ति जनिक या गाली गलोच वाला कोई शब्द इस्तमाल हुआ है वो दिखा दे हमें अभद्र मान हानी वाले शब्द क्या चीज है जिससे आपने ये शब्दों को निश्काशन करने एक्सपंक्शन वाली प्रक्रिया की और इस से ज्यादा शिश्टा चार के साथ शिश्टा पूर्वक राहुल गांदी जी और खर्गे जी ने जो बोला है वो सभी तथ्यों के अधार पे बोला है बलकि इतनी मजाकिया एक प्रव्रित्ती दिखाई है सरकार ने कि प्रश्णों को भी निश्काशित करने का प्रयद्न किया गया है प्रश्णों को भी निश्काशित किया गया है स्थंब हैं संग्रक्षक हैं और सबसे पहले संग्रक्षक हैं स्वतंत्र खुले रूप से अपनी बात रखने के सिध्धांत का पालन करने के लिए ये एक मौलिक स्थंब है हमारे गंतंत्र का कि हम स्वतंत्र रूप से निडर रूप से, सुतंत्र रूप से, खुले रूप से, अपने विचार संसद में रख सकें, और उसके संगरक्षक ये लोग हैं, ये अध्यक्ष हैं, क्योंकि संसद हमारे गनतंत्र का मंदिर है, उनके कवच के बिना, उनके संगरक्षक के बिना, उनकी सुरक्षा के बिना, ये स्वस्त संसिदिय विचार विमर्ष कैसे होगा डिबेट खत्म हो जाएगा स्वतंत्र बोलना जो हमारे सम्विधान की नीव है वो खत्म हो जाएगा संसिद के अंदर हम सब को खड़े होके इसको बचाना है और अगर आप सतंत्र खुला निडर पारदर्शी विचार विमर्ष नहीं अलाओ करेंगे संसिद के अंदर तो कहां आपकी गंतंत्र प्रणाली बचेगी वो अपरिवर्तनिय तरीके से खत्रे में पढ़ जाएगी आखिर संसिद को देश का सबसे व्यापक सबसे बड़ा गंतंत्रिक जांच का आयोग माना गया है इससे बड़ा आयोग कहीं नहीं है वो अपना काम कैसे करेगा अगर आप उसका गला घोट देंगे इस प्रकार के नियमों द्वारा जिसमें आपने शब्दों को निश्काशन किया इतने सारे वाक्यों को जिनका कोई एक्सपंक्शन के नियम से सरोकार तक नहीं है अगर आप उठा के पढ़ें तीन सो असी लोगसभा में और यही रूल है राजसभा में तो जितने मैंने शब्द कहा है आपको अभद्र, मानहानी, गाली गलोच, असंसिदियर एक शब्द बता दें उसके अलावा आप तीन सो असी को लागू नहीं कर सकते तो फिर कैसे कि आपने निश्काशन इन शब्दों का और इसका सिरफ एक कारण है सरकार का प्रेशर, दबाव, दुश्प्रभाव ये नियंतरन और कमांड संकी कमांड फ्रीक सरकार है जो हर चीज़ को नियंतरन फ्रीक नियंतरन संकी सरकार है और अब ये विधायका में भी यही कर रहे है दस तारीक को इसका एक और नया उधारन मिला आपको एक और नया अभूत पूर उधारन ऐसी उचाईयां इस अभूत पूर उधारन में हैं लेकिन दुखद मिसाल बनेगा ये भविश्य के लिए किसका तानाशाई का और निरंकुष्टा का और इसके कारण पूरी राजनेतिक सामोई कुरूप से जो विपक्ष का नाजनेतिक स्पेक्ट्रम है वो सदन से बाहर चले गए थे दस तारीक को मिस रजनी पाठिल एक 15 मिनिट की सर्जिकल स्ट्राइक शल्य चिकत्सा जिसको सरकार बहुत शौक से बात करती है उसके अंतरगत निलंबित हुई आरोप है एक वीडियो रिकॉर्डिंग के विशे में पहली बात कोई उनको कारण बताओ नोटिस कोई प्रक्रिया कोई 257 पढ़ें जिसके अंतरगती है किया गया तो लागू ही नहीं हो सकता उसमें बड़ा साफ लिखा है कि ये इसके लिए हो सकते हैं निलंबित अगर और मैं कोट कर रहा हूं परसिस्टेंट और विल्फुल बार बार और जान बूज कर आप अगर हाउस को चलने न दें या वातावरन पैदा करें कि मानने अध्यक्ष हाउस को चला न सकें अभी तक मिस पाटिल ने कोई जवाब नहीं दिया कि उनको अफसर नहीं मिला लेकि अगर ये मान भी लिए जाए कि किसी ने विडियो बनाया जो कि अभी किसी रूप से माना नहीं गया है तो भी वो परसिस अगरी बार की गलती है जिसमें कि हमेशा से चेतावनी ज्यादा से ज्यादा अगर ये हुआ है मानी जाती है न कि निलंबन चौथा इसमें जो सबसे बड़ा मूल सिधान्थ होता है कानून का जिसको प्राकृतिक नाय कहते है नैचुरल जस्टिस उसका तो फूरी तरह से लंगन हुआ है इंक्वाइरी आपने कही कि हम करेंगे उससे पहले नंबन कर दिया इंक्वाइरी शुरू नहीं उससे पहले नंबन कर दिया नोटिस देने से पहले नंबन कर दिया इंक्वाइरी कंप्लीट नहीं उससे पहले नंबन कर दिया तो जो भी आम संतुलन या संतुलित प्रक्रि के नियम हैं उनको आपने पहर फेंग दिया ख्रिकी के पांचवा मानने प्रधान मंतरी लगब नबे बिनिट या फिचितर बिनिट से ज्यादा बोले उनके स्पीच में कोई ऐसा व्यवदान पैदा नहीं हुआ तो बोली नहीं पाते नबे बिनिट तक जिससे के रूल नियम 257, 257 लागू होता कि अब्स्ट्रक्शन हाउस का ऐसा हो कि हाउस चलना पाए चलने ही पाता तो इतनी लंबी वक्तवे कहां से आता भाशन कहां से आता छटा ऐसे कई और धारन है पुराने बीते वे समय के आज की सतारूल पार्टी के मेंब्रान द्वारा ज्याद ज्याद से किसी को ओमिलियेट करना बार-बार उनका नाम लेके और खड़ा करना कटगरे में संसद में और फिन इलंबित कर देना बिना किसी प्रक्रिया के ये असंगत है अती है और सिर्फ पक्षपात से सरकार के दबाव से किया गया है हम यह कहना चाहते हैं कि अध्यक्ष मोहदे को इस सरकार के अनुरोध को नहीं मानना चाहिए था जो की एक तरफा है पक्षपाती है और सभी गंतांत्रिक नियमों के विरुद्ध है हम यह भी कहेंगे आठवे पहलो में कि अगर कोई भी आख बंद करके पट्टी बांद कर भी देखने का प्रयत्न कर ले संसर्थ टीवी उस दिन का तो आप देखेंगे पक्षपात की कितनी बड़ी उचाईया उस दिन आई हैं ट्रेजरी बेंचिज और विपक्ष के बीच में कोई अनुपात ही नहीं है कवरिज का एक फ्रैक्शन भी एक छोटे से छोटा हिस्सा भी विपक्ष का नहीं दिखाया गया है अगर तुलनात्मक रूप से आप देखें माने पधान मंत्री के भाशन के समय की संसर्थ टीव कि इस बर्गलाने वाली प्रक्रिया में है कि वो एक सरकारी डिपार्टमेंट है या प्रवक्ता है सरकार का नकी संसत का एक चैनल तो आप समझ सकते हैं कि गंतांत्रिक लोकतांत्रिक संतुलन कहां चला गया है पक्षपात सबसे बड़ा एक आज सिध्धान्त बन गया है हम मानते हैं कि ऐसा जो हुआ है पक्षपात असमविधानिक सिध्धान्त गेर गंतांत्रिक गेर संसदिय और जो एक प्रकार से विधायका की पुरी प्रोसीडिंग्स को नीचे ले आया गया है ये सामोहिक पर्सना योग्य है और हम समझते हैं कि ये एक ऐसी चीज है जिस पे उस दिन तो हमने भार आई हैं अब एक दिन और बचाय संसत का कल सुबे मीटींग है आगे के लिए क्या किया जाएगा उसका निर्ने कल सुबे होगा